Hello Taurus, June month आने वाला है, इनफैक्ट आ चुका है और मुझे पता है आप सब लोग ये सोच रहे हैं कि भाई June मंथ कैसा होने वाला है, अच्छा होने वाला है, बुरा होने वाला है, क्या ब्लेसिंग्स होने वाली हैं, हमारी हेल्थ कैसे वाल, होने वाली है, लव कैसा होने वाला है। तो मैं आपको इस रीडिंग में सब बताऊंगी, आपकी ब्लेसिंग्स, आपके लिए कुछ हेल्थ रिलेटेड चीज़ें, आपका लव, आपका फाइनेंस, आपका जॉब, सारी चीज़ें इस रीडिंग में हम देखेंगे। ओके, तो यूनिवर्स taurus के लिए फॉर June मंथ क्या है, फॉर taurus क्या मैसेजेस हैं यूनिवर्स के। ओके ठीक है, अरे वाह taurus, वेरी नाइस। तो taurus हमारे पास यहाँ आपके लिए है the Hierophant, King of Wands, Three of Cups. तो taurus द हायरोफेंट हमें बताता है कि यहाँ पर आप June मंथ में ना थोड़ा स्पिरिचुअली इंक्लाइंड होने वाले हो, थोड़े से ज़्यादा। जो आपका अभी तक बिलीफ सिस्टम है वो थोड़ा सा चेंज होगा, आप थोड़े से स्पिरिचुअली इंक्लाइंड होगे, चीज़ों चीज़ें सीखने की कोशिश करोगे आप कि स्पिरिचुअलिटी क्या है, कैसी चीज़ होती है, होता क्या है एग्जैक्टली। ऑल्सो um, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से कई लोग कोई हायर एजुकेशन के लिए जा रहे हो, या तो आप लोग कोई कोर्स कर रहे हो, या आप लोग कहीं ट्रैवल करने वाले हो फॉर हायर एजुकेशन, या कहीं एडमिशन ले रहे हो maybe in the same city, but कुछ तो एजुकेशन रिलेटेड है यहाँ पर जो कि आपकी आगे और ग्रोथ है। तो अगर आप एडमिशन ले रहे हो और आप वेट कर रहे थे कि होगा कि नहीं होगा, तो वो हो जाएगा, क्योंकि आपकी आगे और बढ़ोतरी है, आप स्टक नहीं हो कहीं पे। यहाँ पे मुझे स्टक वाली एनर्जी नहीं आ रही है, आप स्मूथली मूव कर रहे हो, स्मूथली सब कुछ हो रहा है आपके मंथ में। हमारे पास किंग ऑफ वॉन्ड्स भी है। अब किंग ऑफ वॉन्ड्स क्या होता है? एरीज, लियो, सैजिटेरियस। तो एरीज, लियो, सैजिटेरियस जो साइन है, या तो ये आपकी लाइफ में बहुत सिग्निफिकेंट है, या फिर ये आपकी लाइफ में आने वाला है, या फिर आपका moon sign Aries, Leo, Sagittarius, कोई भी फायर साइन हो सकता है। हर इंसान का सन साइन और मून साइन होता है। मून साइन आपको किसी भी ऐप पे आप जाओगे गूगल पे, डेट, टाइम, प्लेस अगर आप डालोगे आपको अपना मून साइन पता लग जाएगा। तो यहाँ पे कोई बहुत सिग्निफिकेंट है फायर साइन आपकी लाइफ में, जो कि बहुत ही ना ये इंसान बहुत ही आउटगोइंग है, और अगर ये इंसान आपकी लाइफ में नहीं है taurus, तो ये आने वाला है, ये आपकी लाइफ में आने वाला है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अभी नहीं है आपकी लाइफ में। जब आप या तो आप किसी स्पिरिचुअलिटी वाली चीज़ में जब घुसोगे तब ये इंसान आपकी लाइफ में आएगा, या फिर जब आप कोई पढ़ाई के लिए बाहर जाओगे या एडमिशन लोगे, बाहर जाओगे क्या मतलब एडमिशन लोगे कहीं पे, तब ये इंसान आपकी लाइफ में आएगा। क्योंकि मुझे थ्री ऑफ कप्स भी है हमारे पास, यहाँ पे मुझे सेलिब्रेशन दिख रही है, सेलिब्रेशन होने वाली है किसी चीज़ की। मे बी आप इस इंसान के संग कोई रिलेशनशिप में आ जाओगे, कोई एक होता है ना एक पसंद करने करना स्टार्ट कर देना, तो एक खुशी होती है उस चीज़ की भी कि अरे हम, मुझे पता है कि वो इंसान मुझे पसंद करता है, उसको पता है मैं पसंद करती हूँ। तो वो ज़रूरी नहीं है कि जब सेलिब्रेशन बोलूँ मैं तो शुगल हो रहा है, एक वो गेट टुगेदर हो रही है, मतलब बॉटल्स खुल रही हैं और हू हर्रा पूरा वैसा हो रहा है। नहीं, आप शांति से सुकून से एक जना अपने अंदर बैठ के कमरे के खुद ही अपने आप से और अपनी ज़िंदगी से खुश होके भी वो सेलिब्रेट कर सकता है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान आपकी लाइफ में एंटर करने वाला है और आम, हाँ, ये इंसान आपकी लाइफ में एंटर करने वाला है जून मंथ में। जून स्टार्टिंग में नहीं होगा ये, ये आपका करते करते ना जून एंड में होगा। जून एंड में जुलाई स्टार्टिंग तक हो सकता है आपका पहुंच जाए, बट डेफिनेटली ये एक लव कनेक्शन है, ये एक लव कनेक्शन है फॉर श्योर। और ये इंसान जो होगा ना, ये बहुत ही आ, <clears throat> बहुत ही आउटगोइंग है, ये आउटगोइंग है, एक्सट्रोवर्ट है, बहुत सारे स्पोर्ट्स में ये पार्टिसिपेट करते हैं, या अगर आप लेट्स से अगर आप थोड़ी बड़े एज के हैं तो ये पहले बहुत सारे स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करा करते थे, ट्रॉफीज थी इनके पास, बहुत ही एडवेंचरस है ये इंसान, टॉल टॉल है, बॉडी अच्छी बनी हुई है इनकी, इररिस्पेक्टिव ऑफ द जेंडर. लड़कियां भी लंबी हो सकती हैं, उनकी भी बॉडी अच्छी हो सकती है। जब मैं बोलती हूँ बियर्ड है इनकी, दाढ़ी है, तो भाई लड़कियों के कोई और फीचर्स हो सकते हैं। थोड़ा सा आप अपने हिसाब से इसको मोल्ड कर लें जैसा भी, बट um, काफ़ी अच्छी फिजीक है इनकी, ये दिखने में बहुत ही गुड लुकिंग लोगों में आते हैं। और ये ना थोड़ा प्रोटेक्टिव लोगों में से है। प्रोटेक्टिव मतलब ऐसे नहीं कि वो आपके पोजेसिव हो जाएं आपको लेकर, बट ये आपका ना बहुत ख्याल रखेंगे, ये आपका ख्याल रखेंगे, आपको पैम्पर करेंगे, बहुत प्रैक्टिकल होंगे ये, ये इमोशनल होंगे बट देन ये बहुत ही आ, मतलब आ, कहते हैं ना थोड़े मेच्योर टाइप होंगे, मेच्योर होंगे, आ, आपको पैम्पर करेंगे, आपका ध्यान रखेंगे, तो उस तरीके का यहाँ पे मुझे दिख रहा है। और क्योंकि ये इस प्रकार का मुझे दिख रहा है यहाँ पे, आ, मुझे समहाउ कोई नई जॉब तो नहीं दिख रही है taurus यहाँ पर, बट देखते हैं कि लव एंड कनेक्शन डेक में आपके लिए क्या है। यूनिवर्स taurus के लिए जून मंथ में क्या है for love and connection. Okay, तो Taurus, um, ये इंसान आएंगे आपके पास, आप नहीं जाएंगे, आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इनके पास, ये आएंगे आपके पास, बिकॉज हमारे पास दे चोज यू का कार्ड है, ठीक है। तो ये आपको चूज़ करेंगे, ये आपको दूर से देखेंगे, आपको कहते हैं ना, अम, क्या होता है वो, अ, दूर से देखकर, अ, निहारना, ये आपको दूर से निहारेंगे, आपको चूज़ करेंगे, अपने दोस्तों को बताएंगे कि यार ये, ये मुझे, ये लड़का या ये लड़की मुझे बहुत पसंद है। ऑफिस में अगर हैं आप तो ऑफिस में भी सेम होगा, कुछ ऐसे कोई बहुत डिफरेंट तो एटमॉस्फेयर होता नहीं है कॉलेज और एटमॉस, अ, कॉलेज और ऑफिस का, बस रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं। It's not as if you need anyone. दूसरी चीज़ Taurus, आप बहुत ही इमोशनली इंडिपेंडेंट हो, इमोशनली, फाइनेंशियली, फिजिकली, मेंटली। तो ऐसा नहीं है कि आपको किसी की ज़रूरत है, आप अपनी लाइफ से, अपने आप से बहुत खुश हो, आप अपने जो पैसे कमा रहे हो बहुत खुश हो, आपको चाहिए ज़्यादा, ऐसा सबको ही ज़्यादा चाहिए होता है, बट आप ऐसे डेस्परेट नहीं हो रहे हो वो पैसे के लिए या वो कनेक्शन के लिए, प्यार के लिए, आप कुछ ढूंढ नहीं रहे हो, आप जहाँ हो उस मोमेंट को एंजॉय कर रहे हो। <clears throat> तो ये इंसान आपको चूज़ करेगा। आप ना थोड़ा वैसे प्राइसी एक्ट करने वालों में से हो, मतलब एक बारी में नहीं मानने वालों में से हो, मुझे ऐसा लग रहा है। तो ये आपको चूज़ करेंगे, ये आपके पास आएंगे, और क्योंकि इनको वाइब मिलेगी कि यार ये तो, इनको तो ज़रूरत नहीं है किसी की, तो ये तो खुश हैं आप अपने आप में ही। <laughs> तो वो थोड़ा ना वो चीज़ हो सकता है जो स्टार्ट होनी हो चीज़ पंद्रह दिन में, वो चालीस दिन में स्टार्ट हो, क्योंकि आप थोड़ा सा ऐसा भगाते हो पीछे अपने, अ, मतलब मैं डेरोगेटरी या मैं बुरे सेंस में नहीं बोल रही हूँ, वैसे मत लीजिएगा कि अरे पीछे भगाते हो टाइप, बट, um, आपको ज़रूरत नहीं है तो आपको ऐसा लगता है कि क्यों लोड लेना है एक और इंसान का अपनी लाइफ में। वैसा यू ग्लो वी बीम, ये जो रिलेशनशिप है, आपका कनेक्शन है, ये ना बहुत ही, अ, बहुत ही खुशी वाला होने वाला है। इसमें ना आप इंडिविजुअली तो जो ग्रो करोगे सो ग्रो करोगे ही, आप as a couple, as a pair भी आप लोग ग्रो करोगे, आप लोग एक दूसरे से चीज़ें सीखोगे, आप लोग अपने अपने कामों में एक्सेल करोगे। तो ये जो कनेक्शन है ये बहुत ही ग्रोथ और, और प्रॉस्पेरिटी और उन्नति और उन सब चीज़ों से दिख रहा है, भरा हुआ मुझे इस टाइम पे। देखते हैं फॉर्च्यून टी लीफ डेक में हमारे पास क्या है। Taurus, June month Taurus के लिए क्या बता रहा है यूनिवर्स, प्लीज़ हमें गाइड करें। Box, you will receive a gift. Maybe ये इंसान आ, देखे कि अरे यार मुझे तो भाव नहीं मिल रहा है, taurus तो अकेले में ही खुश है, तो हो सकता है वो आपको थोड़ा सा कहते हैं ना ऐसे मनाने के लिए कि लिसन लाइक मैं बहुत मैं हूँ अच्छा या मैं हूँ अच्छी, तो एक बार देखो तो सही। <laughs> तो उस सेंस में शायद आपके पास कोई कोई गिफ्ट्स दे आपको, सरप्राइज गिफ्ट हो सकते हैं या नॉर्मल गिफ्ट्स हो सकते हैं, सामने आके वो इंसान दे सकता है, बट गिफ्ट आपको मिलने वाले हैं। हो सकता है इससे ना मिले आपको, आपके पेरेंट्स से मिल जाए, um, किसी और से, दोस्तों से मिल जाए। Dogs, getting together with friends, दोस्तों से भी मिल सकता है भाई ये जो गिफ्ट है। आ, हो सकता है आप कोई चीज़ कर रहे हैं लाइफ में जो कि आपके फ्रेंड्स आपसे बहुत प्राउड फील करते हैं, या आ, हो सकता है आपने कोई चीज़ अचीव कर ली है लाइफ में, कुछ आपका टारगेट था वो आपने कुछ एक पॉइंट वन परसेंट भी अचीव करा है, तो दोस्त होते हैं ना आपको हर चीज़ में एनकरेज करते हैं कि अरे यार तुमने पॉइंट वन कर दिया, ये लो ये एक मेरी तरफ से चीज़, एक मोटिवेट करने के लिए। तो हो सकता है वो आपको गिफ्ट दे रहे हैं क्योंकि आप, आप ना अपने दोस्तों के संग, आपके लिए दोस्त बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो सबसे पहली चीज़, आपके लिए दोस्त बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है ये जो थ्री ऑफ कप्स है, celebration, getting together with friends, ये ये भी हो सकता है आप अपने दोस्तों के साथ मिल रहे हो। Taurus June, woman, dealings और रिलेशनशिप विद अ वुमन। तो यहाँ पे यूनिवर्स हमको ये बता रहे हैं कि कोई तो एक औरत है, अब वो औरत भी हो सकती है, वो आदमी भी हो सकता है। टैरो कार्ड्स जेंडर स्पेसिफिक नहीं होते हैं गाइज, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको इंसान लेके चलते हैं, कोई भी हो सकता है यहाँ पे। उसके संग कोई तो आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट डीलिंग हो रही है, या तो आपका कोई रिलेशनशिप है और ये इंसान बहुत सिग्निफिकेंट है आपकी लाइफ में, या फिर कोई अम, बहुत ही सिग्निफिकेंट डीलिंग हो सकती है। हो सकता है आपका कोई प्रॉपर्टी का केस हो और जिसके अगेंस्ट आपका केस हो या जिसके साथ आपका हो केस, वो एक औरत हो या जिसके संग आपका कोई केस चल रहा है अभी, आप समझ रहे हैं, कोई बहुत ही सिग्निफिकेंट इंसान है यहाँ पे जो कि आपकी लाइफ में अभी है इम्पॉर्टेंट। वाज सीक्रेट एडमायरर, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला दे चोज यू, वो आपको दूर से निहार रहे हैं। ये आपके सीक्रेट एडमायरर हैं, ये आपको आपके आसपास ही हैं, आपकी विसिनिटी में हैं, आपके आपके आसपास हैं ये लोग, दूर नहीं हैं। आप इनको देख सकते हो, आप बस पहचान नहीं पा रहे हो कि ये इंसान मुझे पसंद करता है, बट वो वो आपको बहुत पसंद करते हैं taurus, बहुत बहुत का मतलब समझ रहे हैं आप।
<laughs> Table, hard work ahead. मेरे ख्याल से आप इनको आ, आ, कहते हैं ना थोड़ा सा टाइम और वो एक एक होता है ना सोचना कि अरे यार हाँ बोलूँ कि नहीं बोलूँ, या रिलेशनशिप में घुसूँ या नहीं घुसूँ, आप वो भी नहीं सोच पा रहे हो बिकॉज आपके पास टाइम ही नहीं है। आपका जो भी आपने काम स्टार्ट करा है या नई एजुकेशन है आपकी, नया कोर्स है, नया बिजनेस है, जो भी है, और वैसे भी आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, तो आपका बहुत हार्ड वर्क होने वाला है अभी भी और आगे भी बहुत हार्ड वर्क लिखा है गाइज। क्योंकि देखिए आप ना अपने ऊपर कंसंट्रेट कर रहे हो। मुझे आपकी हेल्थ पूरी परफेक्ट दिख रही है, हेल्थ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हो सकता है यहाँ पर नेक में प्रॉब्लम हो, हो सकता है यहाँ पे नेक में प्रॉब्लम हो। कभी-कभी होता है ना आप गलत पोजीशन में, पोस्चर में सो गए तो थोड़ा सा ऐसा वाला दर्द, बस उतना ही, और कुछ एज सच मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम लग नहीं रही है हेल्थ के लिए। आपकी हेल्थ अच्छी है, आपकी आपकी जॉब, जॉब से मतलब है जो भी आप काम कर रहे हो, काम से सुकून मिल रहा है, हाँ। काम से पैसा मिल रहा है इतना कि आपको सुकून मिले, हाँ। आ, प्यार आ रहा है, हाँ। आ, दोस्त हैं डेफिनेटली, तो सब कुछ है आपकी लाइफ में, कोई कमी नहीं है। हार्ड वर्क बहुत होने वाला है आपकी लाइफ में, ठीक है। देखते हैं एस्ट्रल हाउस से हमारे पास क्या है जो taurus के लिए सिग्निफिकेंट होगा। सक्सेस, जो भी आप हार्ड वर्क कर रहे हो जिस चीज़ के लिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ दिस कनेक्शन, ये इंसान को अगर हम थोड़ी देर के लिए साइड रखें, क्योंकि ये तो अभी अभी घुसे हैं, बट उससे पहले तो आपका अपना एजुकेशन, आपका अपना career, आपकी अपनी भी तो एक लाइफ है, उसमें आपको सक्सेस मिल रहा है taurus, उसमें आप सक्सेसफुल हो रहे हो, कोई उसमें कोई डाउट ही नहीं है, क्योंकि आप जिस शिद्दत से काम कर रहे हो ना, फेलियर हो ही नहीं सकता है उसमें। थोड़ा बहुत डिले हो जाए, क्योंकि देखिए हार्डवर्क ना अकेला कुछ नहीं करता है, ये मुझे ऐसा लगता है। आपको हार्डवर्क के साथ smart work plus luck plus opportunity, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। अब वो सारी चीज़ें किस टाइम पे आती हैं इकट्ठी वो तो नहीं पता, बट सक्सेस आपको डेफिनेटली मिलने वाला है। ये रिलेशनशिप भी अगर आप चूज़ करते हो इस इंसान के साथ होना, तो ये रिलेशनशिप भी बहुत अच्छा जाने वाला है। अब हम देखते हैं चार्म्स में हमारे पास क्या है।
डॉग, ओके, तो taurus या तो आपके पास डॉग है, आप डॉग पर्सन हो, आपको डॉग्स बहुत पसंद है, आप डॉग्स का ट्रीटमेंट करवाते हो, उनका ध्यान रखते हो, उनको फीड करते हो, कोई डॉग से रिलेटेड चीज़ है। और अगर वो नहीं है तो दूसरी चीज़ जो मेरे को मुझे इंट्यूशन आ रही है वो ये हो सकती है कि ये जो इंसान आपकी लाइफ में आने वाला है ये आ, ये लॉयल होगा, ये लॉयल होगा, जो कि जो लॉयल्टी आपको पहले नहीं मिली आपके रिलेशनशिप्स में वो आपको यहाँ मिलेगी। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, आपको इस रिलेशनशिप में लॉयल्टी मिलेगी जो कि आपको पहले नहीं मिली। Taurus. कैट, डॉग भी है, कैट भी है, ओके। तो मुझे ऐसा लग रहा मुझे ऐसा लग रहा है taurus थोड़ा सा ना आप लोगों आप लोग आप लोगों का कनेक्शन और रिलेशनशिप बहुत ही प्यार भरा होगा, बट आप पोल्स अपार्ट हो एक दूसरे से। आपको डॉग्स पसंद है तो उनको बिल्ली पसंद है, ठीक है। um, आप अगर बहुत ही एक होता है ना, कईयों की लव लैंग्वेज होती है फिजिकल टच, मतलब बहुत टची होते हैं कई लोग कि उनको हक करना पसंद है, उनको हाथ पकड़ना पसंद है, उनको कंधे पे सर रखना पसंद है, उनको लाइक ऐसे घुस के सोना पसंद है। फिजिकल टच होता है कई लोगों की लव लैंग्वेज। तो हो सकता है आपका वो हो और उनका हो कि यार मतलब टच मत करो, ठीक है, या हो सकता है उनका हो हक करना और आपका हो कि टच मत करो। तो कुछ तो है ऐसे बहुत ही ऑपोजिट ऑपोजिट दिख रहा है मुझे, ऐसे कुत्ता बिल्ली वाली टाइप चीज़ आ रही है। साथ होगा, बहुत प्यार होगा, बट थोड़ी सी नोक झोंक इन चीज़ों में ना लगी रहेगी। फ्लावर, देखिए या तो ये गिफ्ट में आपके पास फ्लावर लाने वाले हैं, या फिर आ, क्योंकि हमारे पास वाज भी है, सीक्रेट एडमायरर, हमारे पास वाज भी, आ, हमारे पास फ्लावर भी है, तो फ्लावर्स आपको मिल आ, मिल सकते हैं, आपको ये फ्लावर्स दे सकते हैं। अम, अगर फ्लावर्स ये आपको नहीं देते हैं तो जो मुझे ये लग रहा है कि हो सकता है अम, आप पहले किसी चीज़ में बंद थे, स्टक थे, लाइक वो ऐसा होता है ना, कली पहले बुझी हुई होती है फिर धीरे धीरे खिलती है, तो अब आप खिल चुके हो। अब आपका वो टाइम है जिस टाइम पे आप पूरे अम, कहते हैं ना अपने फॉर्म में हो। लाइक कली एक अलग सुंदर होती है, बट जब फूल खिला हुआ होता है तो लोग बोलते हैं ना कि यार देखो तो सही कितने सुंदर लग रहा, रंग लग रहे हैं, कितना सुंदर लग रहा है ये फूल, क्योंकि वो अपने फुल फॉर्म में होता है। आप अपने फुल फॉर्म में हो अभी इस टाइम पे।
ओके, um, मैं भूल रही हूँ इसको क्या बोलते हैं, बट ये तो वाटर स्पोर्ट होता है। वाटर um, के ऊपर वो जैसे आइस के ऊपर आइस स्कीइंग नहीं करते हैं, वैसे वाटर के ऊपर भी होता है। मैं भूल रही हूँ ये इसको क्या बोलते हैं, सॉरी अगर आपको याद आए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बट हो सकता है आपको वाटर स्पोर्ट्स पसंद हो, हो सकता है आपको पानी पसंद हो, बीच पसंद हो, या हो सकता है आपको um, किसी भी तरीके के एडवेंचर स्पोर्ट्स पसंद हो, या आपने कोई अभी कुछ कोई वाटर स्पोर्ट करा है या सीखा है, कुछ भी हो सकता है इसमें, या ऐसी कोई जगह पे आप रहते हो। लीफ, um, लीफ से भी सेम मुझे वही फ्लावर वाली फीलिंग आ रही है गाइज, uh, कि जब एक एक लीफ पत्ते झड़ रहे होते हैं ना पेड़ के, और फिर नए पत्ते निकलते हैं, तो झड़ते हुए कोई नहीं देखता, बट पेड़ को पता होता है कि अब मैं सुंदर बनने वाला हूँ, मेरे नए पत्ते आने वाले हैं, तुम बस मुझे फॉर्म में आ लेने दो, फिर उसके बाद तुम इसी पेड़ के नीचे खड़े होके फ़ोटोज़ खिंचवाओगे, क्लिक करवाओगे कि ये कितना सुंदर पेड़ है। तो मेरे ख्याल से आपका ना वो फॉर्म चल रहा है अभी इस टाइम पे। <laughs> Flower, flower, oh my god Taurus, देखिए फ्लावर्स तो आपको मिलने वाले हैं। अब वो कुछ भी हो सकता है, कोई आपको ऐसे सड़क से साइड का तोड़ के क्यूटली एक छोटा सा फ्लावर दे दे, या फिर कोई बुके दे दे, या फिर फ्लावर का इंटरप्रिटेशन आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ, तो उसमें मैं अभी एक ही चीज़ दोबारा दोबारा क्या बोलूँ, वो सेम ही चीज़ है। बट uh, हाँ, ये तो चीज़ें होने वाली हैं आपके साथ taurus. तो ये थी, ओ यहाँ पे हमारे पास एक स्टार गिरा हुआ है, ये देख रहे हैं आप, ये छोटू सा। तो स्टार um, से मतलब है taurus um, आपकी कोई विश पूरी होने वाली है, या तो आपको कोई टूटता तारा दिखने वाला है, और अगर नहीं भी दिख रहा है तो भी आपकी कोई तो विश डेफिनेटली पूरी हो रही है, जो कि आप बहुत टाइम से um, मांग रहे थे यूनिवर्स से, भगवान से, क्रिएटर से, देवता से, जिनको भी आप बिलीव करते हैं। तो ये थी आपकी June मंथ की रीडिंग taurus. प्लीज़ अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके मुझे बताएं और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को imraamaa टैरो को, और पार्ट बनिए मेरी imraamaa फैमिली को, मुझे अच्छा लगेगा। Thank you, bye.